हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? raksha aarzoo ki rasoi में आप सभी का स्वागत है। आज हम बना रहे हैं vrat के लिए बहुत ही टेस्टी मिठाई। इस मिठाई को आज मैं एक ही सामान से बनाकर तैयार करूंगी। यह मिठाई खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। आइए हम मिठाई को बनाते हैं। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ। इस तरह से मूंगफली लीजिए, इनको हम रोस्ट करके इनके जो छिलके हैं उनको हटा देते हैं। यहाँ पर मैंने मार्केट की बीजी आती है इस तरह की, मैंने वही यूज की है। आप लोग मूंगफली से ही इस तरह की बीजी बना सकते हैं। अब हम मिक्सी जार में डालकर इसका पाउडर बनाएंगे। बहुत ही अच्छा पाउडर बनकर इसका तैयार होता है। इस तरह से मिक्सी में डालिए और मिक्सी को हम एक ही बार इस तरह से रुक रुक कर रुक रुक कर इसको चलाएंगे तो इस तरह का पाउडर बन जाता है। अब इसको हम निकाल लेते हैं। देखिए इस तरह का थोड़ी डो जैसा लग रहा है ये। अब हम चीनी पीसेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक कप चीनी ली है। इसी में फ्लेवर के लिए मैं दो इलायची डाल देती हूँ। इसी के साथ यह बहुत ही अच्छे से पिस जाएंगी। यहाँ पर देखिए जो प्याज सॉरी यहाँ पर हमारी चीनी है जो बहुत ही अच्छे से पाउडर बन चुकी है। तो इसको हम भी मूंगफली में मिला देंगे। मूंगफली में जो तेल होता है उसकी वजह से यह बहुत ही अच्छे से डो लग जाता है। इसमें मॉइस्चराइज़र बहुत ज़्यादा होता है। मूंगफली में जो तेल होता है उसकी वजह से इसमें ना तो हमें ज़्यादा घी की ज़रूरत पड़ती है। घी डालना ऑप्शनल है। घी तो मैं सिर्फ इसलिए डाल रही हूँ जब हम डो इसका लगा रहे हैं तो हाथ में ना चिपके यह डो, इसलिए मैंने इसमें थोड़ा सा ही घी डाला है। घी डालना बिल्कुल ऑप्शनल है। देखिए इस तरह का डो मैंने लगा लिया है। अब हम इसके पेड़े बनाएंगे। तो इस तरह से हम थोड़ा सा पोर्शन हाथों में लेते हुए इसके हम पेड़े बनाएंगे। इस तरह से जैसे हम लड्डू बनाते हैं उसी तरह से बनाएंगे। फिर इसको हल्के हाथों से हल्के हाथों से इनको दबाते हुए इनके हमें पेड़े की शेप देनी है। इस तरह से दबाकर इसको थोड़ी चपटा कर दें, इससे यह पेड़े की शेप में आ जाता है। इस तरह से बनाकर हम रख लेंगे। आप देख सकते हैं बहुत सारा तेल मेरे हाथ में दिख रहा होगा, क्योंकि मूंगफली में बहुत सारा तेल होता है तो उसकी वजह से इसमें घी की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। बहुत ही जल्दी बहुत ही झटपट यह बन जाती है। इसी तरह से मैं सारी बनाकर रेडी कर ली है। देखिए इस तरह से मैंने झटपट से इनको बना लिया है। इस मिठाई को बनाने में पाँच मिनट का ही समय लगता है। अब इसको हम डेकोरेट कर रहे हैं। तो यहाँ पर मैं फ्रूट कलर डाल रही हूँ और कटी हुई बादाम इस तरह से हम लगा देंगे। यह देखने में बहुत ही सुंदर लगेगी और यह खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है।
आप लोगों को मेरी ये recipe अच्छी लगी तो प्लीज़ जो लोग मेरे चैनल पर नए हो, मेरे चैनल को subscribe ज़रूर करें और BEL icon को ऑन कर लें। मेरी सभी वीडियो की notification आप लोगों तक पहुंचती रहेगी। देखिए कितनी सॉफ्ट हमारी मिठाई बनकर तैयार हो चुकी है। recipe अच्छी लगी तो लाइक करें। Thank you.